हेलो दोस्तों, कैसे हो? आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं No Loss Strategy. मतलब कि अगर आपका लॉस होता है तो अब आपका लॉस होना कम हो जाएगा, क्योंकि दोस्तों आज की इस वीडियो में हम कुछ ऐसे टॉपिक पे बात करेंगे, कुछ ऐसे मिस्टेक के बारे में बात करेंगे जो कि अगर आपका दोस्तों यहाँ पे 10 बार ट्रेड आप लेते थे, आपका दसों बार लॉस होता था, तो अब आपका 8 बार ही प्रॉफिट होगा, 9 बार प्रॉफिट होगा, आपका 2-3 बार ही लॉस होगा। मतलब कि आपका दसों ट्रेड लॉस नहीं होगा। अगर आप 10 ट्रेड करोगे तो आपको उसमें से 8-9 बार प्रॉफिट होगा, बाकी की आपका यहाँ पे 2 बार लॉस हो सकता है। देखो दोस्तों, आपको पता है कि लॉस जो होता है वो सबका होता है, तो यहाँ पे मैं आपका लॉस एकदम से बंद नहीं कर सकता, लेकिन आपका लॉस कुछ कम करा सकता हूँ। जो लॉस होता है हमारा लॉस क्यों होता है, तो सबसे पहले यहाँ पे हम कुछ ऐसे बातें करेंगे, हम इन 5 मिस्टेक को समझेंगे और हम इस पे अप्लाई करेंगे कि कैसे क्या होता है। इस वीडियो को छोड़ के मत जाना, अगर आपको trading में लॉस से बचना है तो इस वीडियो को एंड तक देखना। अगर आपको थोड़ा बहुत वीडियो बोरिंग भी लगे तब भी आप वीडियो को एंड तक देखो, क्योंकि दोस्तों ये सब बातें तो आपने सुनी होगी, आपने वीडियो देखी होगी, लेकिन इस वीडियो में मैं आपको खुद का एक्सपीरियंस आपको देने वाला हूँ कि मैंने दोस्तों क्या-क्या गलतियां की और मैंने इन गलतियों को कैसे दोस्तों सुधारा। दोस्तों सबसे पहली मिस्टेक क्या है कि हम लोग क्या करते हैं, ओवर Trading करते हैं। आप दोस्तों चाहे बात मानो ना मानो, अगर यहाँ पे आप लॉस कर रहे हो तो आप ओवर Trading करते हो। हम मान सकते हैं कि आप लोगों में से कुछ लोग नहीं करते होंगे ओवर Trading, फिर भी आपका लॉस होता है, तो उसका भी मैं आपको दोस्तों अभी सॉल्यूशन बताऊंगा, लेकिन उससे पहले आप ये समझो जो मैं आपको बता रहा हूँ। सबसे नंबर 1 दोस्तों ओवर Trading, और दूसरे नंबर पे है सेटअप Trading. उसके बाद हम बात करेंगे कि बिना किसी स्ट्रेटजी के ट्रेड, और उसके बाद हम बात करेंगे साइकोलॉजी, उसके बाद हम बात करेंगे short book profit plus trailing stop loss. हम दोस्तों इन पांचों पे बात करने वाले हैं अच्छे से। अगर आप लोग इन पांचों बातों को समझ गए तो आप लॉस से बच जाओगे, ठीक है। तो हम सबसे पहले बात करते हैं ओवर Trading. ओवर Trading दोस्तों आपको सुनने में अजीब लग रहा होगा कि यार मैंने इस पे बहुत सारी वीडियो देखी है लेकिन कोई भी फायदा नहीं होता। लेकिन दोस्तों मैं आपको जो बता रहा हूँ आपको इस पे ध्यान देना है। आपको यहाँ पे ये नहीं समझना है कि यार ओवर Trading मैंने सीख रखी है। आपको भी पता है कि ओवर Trading का मतलब तो यही हुआ कि हाँ आपको यहाँ पे 2-3 ट्रेड से ज्यादा नहीं करनी है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे ओवर Trading में एक साइकोलॉजी भी जुड़ी हुई है। आप समझो कि इसकी साइकोलॉजी क्या है ओवर Trading का। ओवर Trading में दोस्तों क्या होता है ना, जैसे कि मैं आपको बताऊं कि मुझे भी आज भी वो दिन याद है कि जब मैं ट्रेड करता था तो मेरा 2-3 दिन, 4 दिन, 5 दिन बहुत तेजी से प्रॉफिट हुआ और मुझे बहुत कॉन्फिडेंस हो गया था कि हाँ अब प्रॉफिट तो रोज होगा। लेकिन दोस्तों समझो कि यहाँ पे एक दिन एक्सपायरी आई, एक्सपायरी के दिन मेरा दोस्तों इस तरह से लॉस हुआ कि सारा सारा कैपिटल जीरो हो गया। अब दोस्तों ये सब कैसे हुआ? ये सब दोस्तों हुआ ओवर Trading के चक्कर में। मैंने क्या गलतियां किया? मैंने ये गलती की कि जैसे मेरा 2-3 दिन, 4 दिन, 5 दिन लगातार प्रॉफिट हुआ उसके बाद जब एक्सपायरी आई, एक्सपायरी के दिन दोस्तों क्या हुआ कि जब मैंने पहला ट्रेड लिया तो मेरा पहले ही ट्रेड में लॉस हो गया, क्योंकि उस समय दोस्तों मैं नया था, पहली बार तो मैं सीख रहा था। तो दोस्तों मैंने सीखते सीखते इतनी सारी चीज़ें सीखी है जो कि मैं आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। तो पहले ये समझो कि दोस्तों जो मेरा यहाँ पे तीन चार दिन लगातार प्रॉफिट हुआ, ऐसा प्रॉफिट क्यों हुआ? क्योंकि दोस्तों जो मेरा यहाँ पे तीन चार पाँच दिन लगातार प्रॉफिट हुआ बिना किसी रिस्क के दोस्तों इसलिए हुआ क्योंकि मार्केट अप ट्रेंड में थी, लगातार तीन चार दिन से ऊपर ही जा रही थी। जब दोस्तों मैं बाय करता था बिना कुछ मतलब समझे, उस समय दोस्तों मैंने कुछ भी सीखा नहीं था, यानी कि मैं नया था। तो दोस्तों जैसे मैं बाय करता था कॉल साइड में मेरा प्रॉफिट हो जाता था, क्योंकि दोस्तों मार्केट अप ट्रेंड में थी, मार्केट लगातार ऊपर ही जा रही थी। लेकिन दोस्तों एक्सपायरी के दिन मार्केट गिरने लग गई। अब दोस्तों मुझे वो आदत लगी हुई थी बाय करने को, यानी कि कॉल को बाय करने को। तो एक्सपायरी के दिन दोस्तों मैंने क्या किया, यहाँ पे हमने फिर से कॉल को बाय कर लिया। लेकिन दोस्तों उस दिन मार्केट में कोई ऐसी न्यूज आई, क्या हुआ उस दिन दोस्तों मार्केट इस तरह से गिरी, इस बुरी तरह से गिरी कि मेरा सारा कैपिटल जीरो हो गया। यहाँ पे मैंने पहला ट्रेड लिया और मेरा यहाँ पे 500 का लॉस हुआ। उस समय दोस्तों मैंने ट्रेड को तो एग्जिट कर दिया। यहाँ पे दोस्तों मेरा 500 का पहले लॉस हो गया पहले ही ट्रेड में। उसके बाद मैंने यहाँ पे दोबारा सोचा कि यार 500 का लॉस हो गया है, अब मार्केट में कोई सेटअप फिर से ढूंढता हूँ, जहाँ पे मार्केट जा रही है मैं वहाँ पे दोबारा ट्रेड लेता हूँ और शायद मेरा लॉस रिकवर हो जाए। तो यहाँ पे दोस्तों मैंने 500 को लॉस को रिकवर करने के चक्कर में मैंने दोबारा ट्रेड ले लिया पुट साइड में। लेकिन जैसे दोस्तों मैंने यहाँ पे पुट साइड में बाय किया, सपोज मानो यहाँ पे दोस्तों मैंने बाय किया, वहां से मार्केट फिर से ऊपर रिवर्स हो गई। अब दोस्तों यहाँ पे मैंने ऐसे ऐसे करके करीब सात आठ ट्रेड ले चुका हूँ। जब दोस्तों मैंने यहाँ पे सातवां ट्रेड लिया तो यहाँ पे दोस्तों मैंने ग्यारह सौ रुपये का ट्रेड लिया था। उसके बाद मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि जो मैंने यहाँ पे 1100 का ट्रेड लिया था दोस्तों वो मेरा 3000 का हो गया है। यानी कि यहाँ पे मैंने ग्यारह सौ रुपया लगा के ट्रेड लिया था और यहाँ पे मेरा 3000 का प्रॉफिट चल रहा था। लेकिन दोस्तों इससे पहले मेरा यहाँ पे तीन चार हजार का लॉस भी हो चुका था पाँच पाँच सौ करके। लेकिन यहाँ पे दोस्तों मैंने सोचा कि यार मेरा चार हजार का लॉस हो गया है, थोड़ा शायद दोस्तों अभी मार्केट और ऊपर जाए प्रॉफिट हो सकता है। और यही दोस्तों सोचते सोचते मेरा यहाँ पे जो प्रॉफिट हुआ था तीन हजार का वो पाँच सौ पे पहुंचा। क्योंकि यहाँ पे मैं यही सोच रहा था कि अभी मार्केट यहाँ से थोड़ा सा और ऊपर जाएगी और जाएगी और जाएगी, ऐसे ऐसे करते मेरा तीन हजार का पाँच सौ बन गया। मतलब कि दोस्तों यहाँ पे देखो कि कैसे यहाँ पे साइकोलॉजी काम कर रही है। मैंने यहाँ पे दोस्तों रिकवर करने के चक्कर में ओवर Trading किया, उसके बाद मेरी यहाँ पे साइकोलॉजी भी खराब हो गई। तो दोस्तों मैंने जैसे आपसे कहा कि उस समय मुझे ज़्यादा कुछ पता नहीं था, मैं तब दोस्तों नया नया था, ठीक है। उस समय दोस्तों मुझे यहाँ पे ट्रेलिंग स्टॉप लॉस भी नहीं आता था। अगर मुझे दोस्तों यहाँ पे ट्रेलिंग स्टॉप लॉस आता, मेरा जो यहाँ पे तीन हजार का प्रॉफिट हुआ था दोस्तों, मैं इसे ट्रेड करते करते प्रॉफिट बना सकता था। लेकिन मुझे उस समय स्टॉप लॉस के बारे में पता ही नहीं था। तो उस दिन दोस्तों क्या हुआ कि मेरा सारा पैसा जीरो हो गया। मैंने दोस्तों अकाउंट में सात हजार रुपये डाल रखे थे, लॉस को रिकवर करने के चक्कर में सब लॉस हो गया। क्योंकि दोस्तों उस समय मुझे ओवर Trading के बारे में नहीं पता था, साइकोलॉजी के बारे में नहीं पता था।
अगर एक बार आपका लॉस हो गया, चलो ठीक है, आप यहाँ पे दोबारा ट्रेड ले लो, लेकिन अगर आपका दोबारा भी लॉस हो जाता है तो आपको उस दिन ट्रेड नहीं करना है। अगर आपको ओवर Trading से बचना है तो आपको ट्रेड नहीं करना है। अगर आपका दूसरी बार भी लॉस हो गया और आपने तीसरा ट्रेड लिया तो पक्का है दोस्तों आपका लॉस हो सकता है। आप ओवर Trading के चक्कर में फंस जाओगे और उस समय आपकी साइकोलॉजी भी ख़राब हो जाएगी, आपकी साइकोलॉजी भी आपको साथ नहीं देगी। तो यहाँ पे आपको यही करना है, आपको ओवर Trading से बचना है। तो जैसे मैंने बताया कि आपको फर्स्ट ट्रेड में अगर लॉस हो जाता है तो आपको दूसरा ट्रेड लेना है, लेकिन अगर आपका दूसरा में भी लॉस हो जाता है तो आपको उसके बाद एक भी ट्रेड नहीं करना है। उसके बाद आपको उसके बाद अगले दिन ट्रेड करना है, लेकिन उस दिन आपको हाथ भी नहीं लगाना है। अगर दोस्तों आपने हाथ लगा दिया तो आपका ओवर Trading के चक्कर में सब चला जाएगा, पैसा कुछ नहीं बचेगा। क्योंकि अगर आपका एक बार जब लॉस होता है तो आपकी जो सोचने की क्षमता है, आपके समझने की, वो दोस्तों कंट्रोल में नहीं रहती, आपकी साइकोलॉजी खराब हो जाती है, ठीक है। तो आप सबको ये बात ध्यान रखनी है। लेकिन दोस्तों अगर आप सबको यहाँ पे कुछ भी फिर भी डाउट लग रहा है तो हमें कमेंट करके हमसे पूछ सकते हो, ठीक है। यहाँ पे हम बात करते हैं दोस्तों Trading सेटअप। तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि अगर आप बिल्कुल नए हो, आपको किसी सेटअप के बारे में नहीं पता है, तो आप ट्रेंड को पकड़ना सीखो। क्योंकि दोस्तों जो ऑपरेटर होते हैं बड़े-बड़े, वो लोग दोस्तों ऐसे Trading करते हैं, वो लोग ट्रेंड को पकड़ते हैं। तो आप लोग अगर बिल्कुल नए हो तो यहाँ पे आप सपोर्ट रेजिस्टेंस के चक्कर में मत रहो, यानी कि जैसे कि ब्रेकआउट, ब्रेकडाउन। अगर दोस्तों यहाँ पे आपको नहीं पता है कि ये ब्रेकआउट जो हो रहा है ये फॉल ब्रेकआउट है, फेक ब्रेकआउट है, तो आपका लॉस हो सकता है। तो अगर आपको ये पता है कि यहाँ मार्केट में अप ट्रेंड चल रहा है तो आपको यहाँ पे कॉल को बाय करना है, ठीक है, सिंपल सा है। अगर आपको ये पता है कि मार्केट में डाउन ट्रेंड चल रहा है तो यहाँ पे आपको पुट को बाय करना है, सिंपल सा है। और साइड बेस मार्केट में ट्रेड नहीं करना है। जैसे पता है कि साइड बेस मार्केट कुछ दोस्तों ऐसे चलती है, ना तो इसके हाथ होते हैं ना तो पैर होते हैं, तो यहाँ पे आपका पैसा लेके जा सकता है साइड बेस मार्केट। तो अगर बिगनर हो तो भाई मैं आपसे यही कहूँगा कि आप लोग ट्रेंड को पकड़ना सीखो। जब आपके पास कोई सेटअप हो जाए कि हाँ ये सेटअप काम करता है, ये ऐसे ऐसे पैसे बन सकते हैं, तब आप Trading करो सेटअप से, तब आप चाहो तो आप ट्रेंड को छोड़ सकते हो। लेकिन जब तक आपको कोई ऐसा सेटअप नहीं मिलता तब तक आप दोस्तों ट्रेंड पकड़ना सीखो। अगर आप बिगनर हो तो दोस्तों मैं आपको यहाँ पे एक इंडिकेटर बता सकता हूँ जो कि आपको ट्रेंड के बारे में बता सकता है कि मार्केट में कौन सा ट्रेंड चल रहा है। तो आपको इंडिकेटर वाले ऑप्शन पे जाना है, यहाँ पे आपको सर्च करना है सुपर ट्रेंड। शायद आपको पता हो, लेकिन दोस्तों मैं आपको एक बार बता देता हूँ कैसे कैसे यहाँ पे इसकी सेटिंग रहेगी, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे जाने के बाद आपको सर्च करना है सुपर ट्रेंड, ठीक है, सुपर ट्रेंड। जैसे आप दोस्तों सर्च करेंगे यहाँ पे ऊपर आपके सामने आ जाएगा वो सुपर ट्रेंड, आपको इसी पे क्लिक करना है, ठीक है। जैसे क्लिक करेंगे दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कि ये चार्ट पे कुछ ऐसा अप्लाई हो जाएगा। यहाँ पे दोस्तों आपको दिख रहा है कि जहां जहां से मार्केट रिवर्स हुई है, यहाँ से मार्केट रिवर्स हुई है दोस्तों ऊपर की तरफ, तब यहाँ पे आपको बाय का सिग्नल मिल रहा है। यहाँ पे देखो ये, और यहाँ पे अगर आप सेल करते हैं तो आपको यहाँ तक प्रॉफिट होता है। यानी कि दोस्तों ये इंडिकेटर जैसे मार्केट रिवर्स होती है, जैसे यहाँ पे ट्रेंड रिवर्स होता है, इंडिकेटर आपको बाय करने का सिग्नल देता है, जैसे कि यहाँ पे आपको दिया है, यहाँ पर, यहाँ पर। लेकिन दोस्तों ये इंडिकेटर जो है ये आपको Trading व्यू के चार्ट पे दिखाई देगा, यानी कि आपको जाना है गूगल पे। गूगल पे जाने के बाद आपको वहाँ पे सर्च करना है Trading व्यू, आपको उस पे जाके उस चार्ट को देखना है आप जिसमें ट्रेड कर रहे हो। उसके बाद यहाँ पे आपको इंडिकेटर को अप्लाई करना है, ठीक है। लेकिन दोस्तों मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आपको यहाँ पे ट्रेंड को पकड़ना सीखना है। आप पहले ट्रेंड को पकड़ना सीख जाओ कि मार्केट में कौन सा ट्रेंड चल रहा है। उसके बाद यहाँ पे धीरे धीरे आप सीखते जाओगे, सीखते जाओगे तो आप सीख जाओगे, ठीक है। तो यहाँ पे ये क्लियर हो गया कि आपको यहाँ पे ऐसे ट्रेड करना है, ठीक है। अब इसके बाद दोस्तों हम बात करते हैं साइकोलॉजी, यानी कि साइकोलॉजी क्या है, साइकोलॉजी कैसे काम करेगी, यहाँ पे साइकोलॉजी से कैसे आपको बचना है। यहाँ पे दोस्तों जैसे मैंने अभी आपको ओवर Trading वाले टॉपिक में बताया था कि ओवर Trading कैसे यहाँ पे आप लोग करते हो, कैसे आपको उससे बचना है। लेकिन दोस्तों उसी में दोस्तों कुछ साइकोलॉजी भी थी। तो यहाँ पे आपको क्या करना है कि जैसे मैंने आपसे कहा दोस्तों यहाँ पे अपने इमोशंस पर कंट्रोल रखना है। साइकोलॉजी क्या होती है दोस्तों, इमोशंस। साइकोलॉजी से दोस्तों आप किसी के साथ इमोशन से खेल सकते हो, यानी कि इमोशंस को अपने कंट्रोल रखना पड़ेगा। मतलब कि दोस्तों जैसे कि आप यहाँ पे ट्रेड लेते हो, ठीक है, तो जहाँ पे आपने सोच लिया कि आपका स्टॉप लॉस यहाँ पे है तो आपका स्टॉप लॉस वहीं पे है, वहाँ से ना तो आगे ना तो पीछे। अगर स्टॉप लॉस आपका हिट होता है तो हिट होने दो, कोई बात नहीं है। लेकिन दोस्तों साइकोलॉजी यही सब है कि यार कि मतलब कि आपको अपने माइंड पे कंट्रोल रखना होगा कि कहाँ पे ट्रेड लेना है, कहाँ पे एग्जिट करना है। अगर आपको प्रॉफिट हो रहा है तो आपको प्रॉफिट को लंबा लेना है, आपको ट्रेलिंग स्टॉप लॉस को यूज करना है। जब आपका 500 का प्रॉफिट दिखाई दे तो आपको अपना स्टॉप लॉस को बढ़ा देना है आगे। ऐसे से दोस्तों यहाँ पे साइकोलॉजी भी काम करती है। मतलब कि दोस्तों मैंने आपको जितनी चीज़ें बताई है सब में दोस्तों साइकोलॉजी थोड़ा बहुत यहाँ पे इन्वॉल्व है। तो आपका ये भी दोस्तों कंसेप्ट क्लियर हो गया, ठीक है। उसके बाद जो लास्ट टॉपिक है, यानी कि लास्ट मिस्टेक है, ये दोस्तों है कि short book profit trailing stop loss. मतलब कि दोस्तों हमारे कहने का ये मतलब है कि जब भी आप ट्रेड लो, ठीक है, तो आपको ये ध्यान देना है कि अगर आपका हजार रुपए का प्रॉफिट दिखा रहा है, ठीक है, आपका हजार रुपए का प्रॉफिट हो गया, तो अगर आपका टारगेट हजार रुपए का है तो आपको अपना स्टॉप लॉस दोस्तों उठा के लाके हजार रुपए पे रख देना है। उसके बाद आपको आराम से बैठ जाना है, कोई भी टेंशन नहीं, कोई भी टेंशन नहीं। अगर मार्केट फिर से ऊपर जाती है, आपका यहाँ पे पंद्रह सौ का प्रॉफिट हो जाता है, तो आपको अपना स्टॉप लॉस दोस्तों उठा के लाके पंद्रह सौ पे रख देना है। ऐसे से दोस्तों करते करते आप ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के जरिए आप पैसे बना सकते हो। लेकिन आपको ये ध्यान रखना है कि जब भी आप ट्रेड करो तो अपना ट्रेलिंग स्टॉप लॉस को ध्यान में रखो कि हमारा प्रॉफिट कितना है। मतलब कि आप पहले से डिसाइड कर लो कि मेरा टारगेट कितना रहेगा, मेरा स्टॉप लॉस कितना रहेगा जहां पे आप एंट्री ले रहे हो।
आप उसी हिसाब से ट्रेड करो। अगर यहाँ पे आपका स्टॉप लॉस दोस्तों हिट हो जाता है तो आपको स्टॉप लॉस को यहाँ पे घटाना बढ़ाना नहीं है, आपका स्टॉप लॉस जहाँ पे था वहीं पे रहेगा। अगर स्टॉप लॉस हिट हो जाता है तो कोई बात नहीं, हिट होने दो। लेकिन अगर आपका प्रॉफिट हो रहा है तो दोस्तों आपको अपने प्रॉफिट को ट्रेल करते करते बनाना है। हमारे कहने का यह मतलब है कि जब दोस्तों आप ट्रेड करते हो तो आपका जो लॉस हो रहा है वो आपका लॉस कम से कम हो और जो आपका प्रॉफिट हो वो ज़्यादा हो। जैसे कि अगर यहाँ पे आपने 10 ट्रेड लिया, ठीक है, आपका 8 ट्रेड में गजब का प्रॉफिट हुआ बड़ा बड़ा, और अगर आपका यहाँ पे 2 ट्रेड में लॉस हो जाता है तो दोस्तों आपको ये ध्यान रखना है कि जो आपका यहाँ पे 2-3 ट्रेड में लॉस हो रहा है ये आपका लॉस छोटा होना चाहिए। ये बड़ा प्रॉफिट लेने के लिए दोस्तों आपको यही फॉलो करना होगा कि आपको यहाँ पे ट्रेलिंग स्टॉप लॉस को यूज करना है। लेकिन दोस्तों आप स्कैल्पिंग में ट्रेलिंग स्टॉप लॉस को यूज नहीं कर सकते हो। अगर आप स्कैल्पिंग करते हो तो आपको फास्ट एंट्री फास्ट एग्जिट करना सीखना पड़ेगा। तो आप पहले ये सब सीखो, ठीक है, उसके बाद आप ट्रेड करो। दोस्तों आशा करता हूँ कि इस वीडियो में आपने बहुत कुछ सीखा होगा। दोस्तों इस वीडियो में शायद मुझसे कोई मिस्टेक हो गई हो तो आप लोग माफ़ करिएगा और हमें कमेंट करके बताइएगा कि हाँ कौन सी मिस्टेक हुई है, हमसे क्या छूटा हुआ है और आपको सीखना क्या है और भी आगे, ठीक है। तो आप लोग दोस्तों कमेंट कीजिए, मैं आपको दोस्तों उसे सिखाऊंगा ज़रूर, ठीक है।